हाई गाईज, कैसे हैं आप सब? मैं हूँ अपनी और मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही मज़ेदार ग्रीक माइथोलोजिकल स्टोरीज पहली स्टोरी जिसमें हैं दे पिलाजजियन क्रियेशन मिथ ये दुनिया कैसे बनी? ये चान, सितारे, आस्मान, सूरच ये सब एक्जिस्टेंस में कैसे आया? इस बात को लेकर ग्रीक माइथोलोजी में बहुत ही मज़ेदार मज़ेदार स्टोरीज है उनमें से एक पिलाजजियन्स की माईए हुई स्टोरी है ऐसा माना जाता है कि यूरनोम, the goddess of all things, जब के ओस से निकल कर आई तो उन्हें अपना पैर रखने के लिए कोई जगह नहीं मिली और इसी लिए उन्होंने आस्मान और पानी को अलग-अलग कर दिया और फिर उसी पानी की लहरों पर वो चलने लगी और नाचने लगी सबसे पहले वो दक्षिन की ओर बड़ी जब दक्षिनी हवाय चलने लगी उसके बाद वो नौर्थ की तरफ यानि उत्तर की तरफ गई और उन्होंने नदन विंड को अपने हाथों में लेकर रब करना चालू किया और जैसे उन्होंने रब किया हमारे सामने आय ओफायन एक सर्पेंट जो की के औस से राइस हुए थे ग्रीक माइथालोजी में सर्पेंट वो लोग होते हैं जो की बहुत ही इविल, दुष्ट, दानव किसम के लोग होते हैं जिनका मकसद ही होता है कुछ ना कुछ प्रॉब्लिम क्रेट करना जब हवाई चलने लगी, यूरिनोम ने खुद को वाउम करने के लिए गर्माहट देने के लिए और जादा नाचना शुरू किया और वो नाचती गई, नाचती गई, नाचती गई और उनके नाचने की इंटेंसिटी बढ़ती गई इसे देखकर ओफायन जो के एक सर्पिंट है, अपने अंदर का लस्ट कंटोल नहीं कर पाए और उन्हें जाकर उनके अराउंड उन्होंने कॉल अप कर लिया और वहां से बोरियस यानि की नदन विंड ने फर्टिलाइस किया और हमें मिला यूरिनोम का एक बच्चा उसके बाद यूरिनोम ने एक डव का फॉर्म लिया, डव जिसे हम प्यार का पक्षी भी कहते हैं उसका फॉर्म लिया और वो लहरों पर जाकर चलने लगी तब उन्होंने एक यूनिवर्सल एग दिया और उफायन को बहुत बार कहने के बाद उफायन ने उस यूनिवर्सल एग के राउंड कोईल करना चालू किया और बहुत बार कोईल करने के बाद वो एग जो है वो दो हिस्सों में तूट गया और वहां से निकले पहुत सारे बच्चे, सन, मून, सारे ग्रह, पानी और पहुत सारे अलग चीज़े जिन्होंने पूरे शिष्टी का निर्मान किया फिर अपने सभी बच्चों को ही सब करते देख, यूरिनोम और ओफायन ने माउंट ओलिम्पस पर अपना एक घर बनाया लेकिन वहां पर ओफायन ने यूरिनोम को परिशान करके रख दिया कि ये सब जो हुआ है वो मेरी वज़े से हुआ है, ये सब मेरे बच्चे हैं, तुम्हारे नहीं, मैं सूपर पार वोल करता हूँ और तुम कुछ भी नहीं इस बाद से गुसा होकर यूरिनोम ने अपनी हील से उनके सर पर जोर से मारा, उनके जो टीथ हैं उन्हें किक आउट किया और उन्हें भेज दिया, अर्थ के नीचे बहुत ही डाग डाग केश के अंदर और उसके बाद यूरिनोम ने बनाई साथ ग्रह की शक्ती, हर ग्रह पर एक टाइटनिस और एक टाइटन को प्लेस करके, यानि कि एक पैर हो, पावर्स का तो उन्होंने थिया और हैपीरिन को सूरज के लिए चुना, फीवी और आटलस बनाए चंद्रमा के लिए, डियॉन और स्ट्रियस बनाए प्लानेट मार्स यानि कि मंगल के लिए, मेटिस और कोईस बनाए मर्क्युरी यानि कि बुद्ध के लिए, थेमिस और यूरिमेडन बनाए जुपिटर के लिए, थेथिस और ओशनस बनाए वीनस के लिए, यानि कि शुक्र ग्रह, रिया और क्रोनस बनाए शनी ग्रह के लिए, ये तो था एक पेलाश्जिन मित, लेकिन ग्रीक माइथालोजी में ऐसे और भी कई मित्स हैं, एक मित्स ये भी है कि क्रियेशन जो है इस दुनिया का, वो हुआ था Mother Earth के द्वारा, के ओस से वो राइस हुई, और अपने बच्चे यूरनस को अपने साथ लेकर आई, और धीरे-धीरे करके उन्होंने सीक्रेट्स बनाए, और बहुत सारे और बच्चों को जनम दिया, और इस पर ये एक और मित है कि जब यूरनस बढ़े हुए, तो उन्होंने टाइटिन्स को रूल करना चालू किया, यानि कि उन्होंने खुद को उनका फादर बताया, और Mother Earth इससे बहुत गुस्सा हुई, और इसलिए उन्होंने टाइटिन्स को भढ़काया, कि वो यूरनस को खत्म कर दे, और ऐसा टाइटिन ये सारी चीजें आगे बनी थी, नाइट और एरिबस के संगम से जॉइ, हैपननेस और हमें पता नहीं क्या-क्या मिला था, तो ये सब मित्स ग्रीक माइथॉलिजी में काफी पॉपिलर है, अगर आपको ऐसा कोई मित पता है, क्रिएशन मित, जिसे जानकर लोग थोड़े स अगर आपको ऐसे कुछ मित्स पता है, जो क्रिएशन रिलेटेड नहीं है, पर फिर भी बहुत इंट्रेस्टिंग है, ग्रीक माइथॉलिजी रिलेटेड, तो उन्हें भी कॉमें सेक्शन में लिख दीजिए, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, तो लाइक, सब्स स्काइबर शेर करना ना भूले, और हमारी अगली स्टोरीज चेक आउट करना भी ना भूले, आपको से मुलाकात होगी अगले वीडियो में,